नेक्स्ट हम करने वाले हैं iframe. तो iframe क्या होता है? iframe एक एलिमेंट है एच में। आप तब यूज़ करते हो जब आपको दूसरा कोई वेब पेज अपने करंट वेब पेज में एम्बेड करना पड़ता है, ठीक है। तब हम iframe यूज़ करते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कोई यूट्यूब वीडियो है, उसको कभी-कभी क्या करते हैं कि हम अपने वेब पेज में यूट्यूब वीडियो ऐड कर लेते हैं, गूगल मैप ऐड कर लेते हैं, है ना। तो मैं आपको क्रिएट करके ही दिखाता हूँ सीधे। iframe आप एलिमेंट यूज़ करोगे तो अभी इससे कुछ नहीं होने वाला, रिफ्रेश करते हैं। एक बॉक्स सा क्रिएट हो गया है, बट इसको हम अपने हिसाब से हाइट विड्थ दे देते हैं 300 और विड्थ आप दे दो 500। तो हाइट विड्थ चेंज हो गई। तो मुझे ऐसा लगता है कुछ डिफ़ॉल्ट हाइट विड्थ रहती है। ये चेक कर लेते हैं एक बार जल्दी से, मैं ये हटाता हूँ और इसको रिफ़्रेश करते हैं और इंस्पेक्ट करते हैं। यहाँ पर iframe पे जाते हैं और इसकी जो डिफ़ॉल्ट हाइट विड्थ है थ्री हंड्रेड विड्थ है और हाइट वन फिफ्टी है, ठीक है। ये ऑटोमेटिकली असाइंड है यहाँ पर, बट हम अपना खुद का दे देते हैं। जबकि इमेज वगैरह में हमने ऐसा नहीं देखा था और वीडियो में भी नहीं I think देखा था, बट iframe में मुझे ऐसा दिखने को मिल रहा है कि ब्राउज़र ने ऑटोमेटिकली यहाँ पर हाइट विड्थ दे रखी है, बट हम उसे ओवरराइट कर दे सकते हैं अपने एट्रीब्यूट देके। अब कौन सा वेब पेज को हम करेंगे, तो मैंने एक यूज़ केस लिया है, एक, एक यूट्यूब की वीडियो है, आ, ये वाली वीडियो है जो मैं आप पहले मैं इसको यहाँ पर ओपन करता हूँ। तो एक ये वीडियो है, ठीक है, और यूट्यूब का एक एम्बेड करके लिंक भी रहता है। तो ये वाला जो डॉक्यूमेंट है, ये वाला जो वेब पेज है, इसको मैं पूरा जूम करके भी दिखाता हूँ। तो ये पूरा वेब पेज को जो एक वीडियो है, मैं क्या करने वाला हूँ, अपने iframe में ऐड करने वाला हूँ। तो यहाँ पर मुझे सोर्स एट्रीब्यूट देना है, सेव करना है और एक बार रिफ़्रेश करते हैं। तो वीडियो आपने एम्बेड कर ली और इसके ऊपर आप अपना कुछ भी आ, बना सकते हो ना कि वीडियो पेज। तो देखो अभी क्या है ना, ये ये वाला टेक्स्ट हमारा है, नीचे वाला तो हमने दूसरे डॉक्यूमेंट को एम्बेड किया है। तो कभी आपको पूरा पेज बनाना है बट आप चाहते हो कि दूसरे वेब पेजेस को भी यूज़ करना चाहते हो ना, तो इस तरीके से iframe यूज़ कर लो। और गूगल मैप वगैरह भी लोग ऐड करते हैं यूजिंग iframe. तो इसका यूज़ केस आपको पता लग गया और आप इसको क्रिएट कर सकते हो और बहुत सिंपल है, इसमें कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। इसका एक लास्ट एट्रीब्यूट मैं बता सकता हूँ, आप इसको टाइटल भी दे सकते हो। टाइटल मैंने लिख दिया वीडियो फ्रॉम यूट्यूब, तो इसको सेव करेंगे, ऐसा कुछ भी यहाँ पर चेंज नहीं आएगा, ना तो आपको ये टाइटल दिखने वाला है, लेकिन आप इसको एक एडिशनल इंफॉर्मेशन दे सकते हो कि वीडियो क्या है, कोई डेवलपर आपका कोड पढ़ रहा है वो उसको समझ आ जाएगा। बाकी सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन में भी हेल्प हो सकती है, और जो स्क्रीन रीडर्स होते हैं वो पढ़ के बता सकते हैं कि जो ब्लाइंड लोगों को पढ़ के बता देंगे कि इसका टाइटल क्या है। तो ये एट्रीब्यूट एक एडिशनल एट्रीब्यूट है, आप दे सकते हो। अच्छी प्रैक्टिस होती है कि आप ये सारे एट्रीब्यूट्स को ऐड करो। और आप खुद से अगर प्रैक्टिस करना चाहते हो तो एक असाइनमेंट छोटा सा मैं दे सकता हूँ कि आप गूगल मैप को ऐड करके देखो, iframe बनाओ और उसमें एक मैप बना के देखो, मैप ऐड करो। एच टी एम एल में एक टॉपिक होता है Entities. तो एंटिटी क्या होती है ना, तो मैं आपको क्विकली दिखा देता हूँ। तो अभी क्या है ना, हमने एच टी एम एल में क्या किया था कि हमने ये एंगल ब्रैकेट यूज़ किए थे, राइट। ये सारे एंगल ब्रैकेट ना टैग्स में भी यूज़ होते हैं। तो अभी अगर मैंने एंगल ब्रैकेट लिखा ना तो आ, जो ब्राउज़र को कंफ्यूजन हो जाएगी कि ये टैग है, इसको रेंडर करना है या ये टेक्स्ट है। फॉर एग्जांपल मैंने एक एच वन टैग बनाया और इसमें ये वाला, ये वाला एक लिख दिया, ठीक है, और इसको मैं सेव करता हूँ तो ये डिस्प्ले कर सकता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट ये रेड करके आ रहा है। मान लो मैंने एक और इसको ऐसे क्लोज कर दिया तो अभी भी ये डिस्प्ले कर रहा है, बट कभी-कभी ये टैग्स के साथ मिक्सअप हो सकता है और ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो ये सारे ना रिजर्व्ड कीवर्ड हैं, ये एच टी एम एल में रिजर्व्ड हैं कि एंगल ब्रैकेट टैग्स को क्रिएट करने के लिए यूज़ होता है। तो आपको क्या करना है ना, HTMLEntities देखनी है और एक टेबल आपको मिल जाएगा, ये रहा टेबल। तो इसमें क्या है ना, ये सारे रिजर्व्ड कीवर्ड्स हैं। तो अगर आप चाहते हो कि आपको एंगल ब्रैकेट बनाना है तो इंस्टेड कि आप एंगल ब्रैकेट लिखो, आप क्या कर सकते हो, इसको इस तरीके से लिख सकते हो। आप इसको कॉपी करो, ठीक है। तो मैंने एंगल ब्रैकेट डायरेक्टली नहीं लिखा, इसको इस तरीके से लिख दिया। अब ब्राउज़र को एक्चुअल में समझ आ जाएगा कि ब्राउज़र को यहाँ समझ आ रहा है कि क्या रेंडर करना है, ठीक है। तो अब दोबारा जाते हैं इस वाले में और ये क्लोजिंग वाला भी क्रिएट करते हैं। तो एक और एंटिटी इसमें ऐड करते हैं और रिफ़्रेश करते हैं। तो आप देखो अभी एंगल ब्रैकेट ऐड हो गया और ब्राउज़र को कोई कंफ्यूजन भी नहीं होगा। और कभी-कभी होता है ना कि हमें कॉपीराइट ऐड करना होता है, कॉप जैसे कि मैं इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ ऐसे लिखता हूँ, ठीक है, और यहाँ लिखता हूँ Coding CodingWithPrakash. अगर मुझे कॉपीराइट CodingWithPrakash लिखना है तो ये सारे रिजर्व कीवर्ड्स हैं, तो मैं डायरेक्टली नहीं लिख सकता, मुझे आ, ये एंड का साइन और कॉपी करके यूज़ करना पड़ेगा। अब मैं इसको रिफ़्रेश करता हूँ तो कॉपीराइट CodingWithPrakash आ गया। तो Entities बस यही होता है, आप जाके पढ़ सकते हो। रिजर्व कीवर्ड HTML में होते हैं जिनको आपको एंटिटी से रिप्लेस करना होता है। इसका ये चार्ट है, और भी कुछ एंटिटी अगर होंगी तो आप जाके कोई और चार्ट देख लो और डायरेक्टली इनको लिखो और आप यूज़ कर सकते हो।